आपका पहला सवाल है, किसने कहा था राम और रहीम एक ही ईश्वर के दो अलग-अलग नाम है, आपके आप्शन है A. तुलसी दास, B. कबीर दास, C. महात्मा गांधी, D. स्वामी विवेकानन इसका सही जवाब है, आप्शन B. कबीर दास आपका दूसरा सवाल है, महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर किसने कहा था आपके आप्शन है A. जिन्ना, B. चर्चिल, C. हिटलर, D. सर्दार पटे इसका सही जवाब है, आप्शन B. चर्चिल आपका तीसरा सवाल है, गायत्री मंत्र किस पुस्तक से लिया गया है आपके आप्शन है A. रिग्वेद, B. यजुर्वेद, C. सामवेद, D. अथर्ववेद इसका सही जवाब है, आप्शन A. रिग्वेद आपका चार नंबर सवाल है, एफिल तावर कहां स्थित है आपके आप्शन है A. दुबई में, B. पेरिस में, C. जापान में, D. अमेरिका में इसका सही जवाब है, आप्शन B. पेरिस में आपका पांच नंबर सवाल है, किस फल से हमें तेल प्राप्ट होता है आपके आप्शन है, A. लीची, B. संतरा, C. पपीता, D. नारियर इसका सही जवाब है, आप्शन D. नारियर दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले आपका अगला सवाल है, दर्मियों में किस रंग का कपड़ा पहनने पर अधिक पसीना आते है आपके आप्शन है, A. लाल रंग, B. काला रंग, C. पीला रंग, D. तुजला रंग इसका सही जवाब है, आप्शन B. काला रंग आपका साथ नंबर सवाल है, किस भारतिय राज्य की दो राजधानिया है, आपके आप्शन है A. गोवा, B. पंजाब, C. महाराष्ट्र, D. जम्मो कश्मी इसका सही जवाब है, आप्शन D. जम्मो कश्मी आपका आठ नंबर सवाल है, किस राज्य में महिलाओं की संख्या पुरुशों से अधिक है, आपके आप्शन है A. केरल, B. सिक्किम, C. राजस्थान, D. उत्तर प्रदेश इसका सही जवाब है, आप्शन A. केरल, आपका अगला सवाल है, भार्किय पुलीस का सबसे बड़ा पत क्या है? आपके आप्शन है, A. आईजी, B. स्पी, C. डी आईजी, D. डी जी पी इसका सही जवाब है, आप्शन D. डी जी पी आपका दस नंबर सवाल है, क्यालेंडर का पहला महीना कौन सा होता है? आपके आप्शन है, A. चैत्र, B. माग, C. बैशाक, D. फालगुन इसका सही जवाब है, आप्शन E. चैत्र, B. दोस्तों हम दस प्रशनों और उनके जवाब हल कर चुके हैं, आज के सभी प्रशन बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को अवश्य लाइक कर दे, तो चलिए अगला सवाल स्क्रीन पर है, भारत के किस व्यक्ति के 49 पत्नियां और 14 में बच्चे हैं, आपके आप्शन है, A. मुकेश अम्बानी, B. अभिशेक पटे, C. जियोना चन्ना, D. अमिताब बच्चन इसका सही जवाब है, आपका 12 नंबर सवाल है, सरवाधिक आम का उत्पादन किस देश में होता है, आपके आप्शन है, A. चीन, B. भारत, C. जर्मनी, D. अफ्रीका, इसका सही जवाब है, आप्शन B. भारत, आपका 13 नंबर सवाल है, भारत में पहली बार सफेद बाग कहां देखा गया था, आपके आप्शन है, A. केरल में, B. महाराश्ट्र में, C. मध्यप्रदेश में, D. उत्तर प्रदेश में इसका सही जवाब है, आप्शन C. मध्यप्रदेश में, आपका 14 नंबर सवाल है, कौन सा पक्षी पेड़ पर नहीं बैठता है, आपके आप्शन है, A. मोर, B. तोता, C. कोयल, D. टितोनी इसका सही जवाब होगा, आप्शन D. टितोनी आपका 15 नंबर सवाल है, दुनिया में सबसे ज़्यादा युद्ध में भाग लेने वाला देश कौन सा है, आपके आप्शन है, A. चीन, B. गुरूस, C. इंग्लेंड, D. अमेरिका इसका सही जवाब है, आप्शन C. इंग्लेंड, D. दोस्तों अगर आप अभी तक वीडियो में बने हुए हैं, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, आपका 16 नंबर सवाल है, भारत में सेप का सरवाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है, आपके आप्शन है, A. पंजाब, B. बुजरात, C. उत्तरप्रदेश, D. जम्मु कश्मी, इसका सही जवाब है, ऑप्शन D. जम्मु कश्मी, आपका 17 नंबर सवाल है, दुन्या में सबसे महंगा खून किस जीव का होता है, आपके आप्शन है, A. सांप का, B. बिच्छु का, C. मनश्य का, D. केकडा का, इसका सही जवाब है, ऑप्शन D. केकडा का, आपका 18 नंबर सवाल है, कच्छा आम किस बीमारी को जड़ से ठीक करता है, आपके आप्शन है, A. सुगर, B. कैंसर, C. एसिडिटी, D. एनीमिया, इसका सही जवाब है, ऑप्शन C. एसिडिटी, आपका 19 नंबर सवाल है, मोधी जी की पत्नी का क्या नाम है, आपके आप्शन है, A. कविता, B. सावित्री, C. हिराबेन, D. जशोदाबेन, इसका सही जवाब है, आपका 20 नंबर सवाल है, भारत का सबसे बड़ा चिडिया घर कहां स्थित है, आपके आप्शन है, A. चैन्नई में, B. केरल में, C. मुंबई में, D. दिल्ली में दोस्तों इस प्रशन का सही जवाब आप सभी लोग पॉमेंट करके बताईएगा, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, धन्यवाद